कामगार संगटनों के भीश में पिताम है कि तौप पर पहचाने जाने वाले भाई A.B. बर्धन की पहल और नेतरत्व में इस्थापित हुए परवाना भवन का 20 नवंबर को All India Trade Union Congress की महासचिव अमरजीत कौर के हाथो और All India Bank Employees Association के महासचिव C.H. वैंकटा चलम की उपस्तिती में उधखाटन होगा पंजाब की बदेलहारा गाव में 3 नवंबर 1923 को हरवंसलाल का जनम हुआ उनके अखवार और करांतिकारी उर्दू साहित लेखन को देखते हुए परवाना नाम धारन किया था पाकिस्तान के लाहूर में पंजाब नैशनल बैंक में दफ्तरी की नौकरी के दोरान बैंक के करमचारियों का शोशन औव्वेथा देखकर उन्होंने बैंक करमचारियों के संगठन की स्थापना की थी उसकी सजा के तौर पर बैंक ने उन्हें बर्खास कर दिया था नौकरी की तलाश में वे दिल्ली आये थे उन्हें भारत बैंक में प्रशिशनार्थी के तौप पर नौकरी मिली कामगार आंगदोलन को उन्होंने छोड़ा नहीं वहां से भी उन्हें बर्खास कर दिया इसके बाद उन्होंने नौकरी करने का ख्याल ही मन से निकाल दिया पूरा जीवन आविवाइत रहते हुए कामगास संगठन के लिए खुद को समर्पित कर दिया 18 अप्रेल 1975 को उनका दिल का दोरा पढ़ने से निधन हो गया इसके बाद इस्चन महराश्र बैंक का एंप्लोईस असोसियेशन ने उनकी स्मृती में भवी स्मृती भवन का निर्मान करने का तैय गिया बाई बर्धन के प्रयासों से परवाना भवन तैयार हुआ इस भवन का नवीनी करन हुआ है उसका लोकारपन शनिवार को हो रहा है और साथ में परवाना भवन का उद्गाडन भी कल हो रहा है परवाना भवन यह पहले जो रूप में था वो अच्छा एक डाइनमिक और लेटेस्ट फॉर्म में आया है कि जिसका सिर्फ स्ट्रक्चर ही नहीं रहेगा उसका उल उद्देश उसमें जो एजुकेट करना है वरकर्स को और उसके जरिए एक मास अवेकनिंग लोगों में बढ़ाना है कि हमारे लीडर लोग हमेशा बोलते थे कि इंस्टुटुटुशन जो है उनको पराय मत बनाऊ वन वो ड़स नोट से दाट आई बिलॉंग तो इंस्टुटुटुशन कैमरा परसन राजकमा मोहर के साथ शिती जादेश मुख बीसे न्यूस नागपुर